हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीखेंगे पैंट की स्टिचिंग स्टेप बाय स्टेप, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्रॉच की सिलाई करनी होगी, फ्रंट और बैक क्रॉच की। तो सबसे पहले हम इसमें बैक पार्ट ले लेते हैं। दोनों पार्ट होंगे इसमें बैक के, हमारे दोनों पल्लू होंगे। और उसके लिए हमें अब क्रॉच की सिलाई करनी है। सबसे पहले तो हम इस तरह से इसको क्रॉच को सिल लेंगे। सिलाई हमें इसे कंप्लीट करनी है और इसे खोलते हुए अंदर की साइड से इसमें ऊपर से यहाँ सिलाई लगानी है हमें। तो ये हमें इस तरह से इसमें सिलाई लगानी है फिनिशिंग से, और ये दिखने में बहुत अच्छी लगती है। इसी तरह से हमें फ्रंट पार्ट के भी क्रॉच सिलने हैं और ऐसी टॉप सिलाई लगानी है इसमें पलटते हुए। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है, इसमें दोनों पल्लू को जोड़ते हुए क्रॉच की हमें इस तरह से सिलाई कर लेनी है कंप्लीट। अगर आप इसमें इंटरलॉक करना चाहते तो यहाँ भी इंटरलॉक भी कर सकते हैं, और इंटरलॉक अगर आप नहीं करते हैं तो इसके अंदर यहाँ से टॉप सिलाई लगा सकते हैं। इससे दबाव बनेगा, इसमें दबा रहेगा, इसमें धागे निकलने के चांसेस नहीं होंगे। तो इस तरह से हमें क्रॉच दोनों फ्रंट और बैक के कंप्लीट कर लेने हैं। इसके बाद हम लगाएंगे इसमें फ्रंट पार्ट पर डाट के निशान, तो वो दोनों तरफ लगा लेंगे, वहाँ पे सिलाई करेंगे। डाट के निशान हमने लगाए थे तो ये हमने सिल दिया है। डाट के लिए हमें लेंथ आप कितनी भी ले सकते हो, पाँच से छः इंच की, और चौड़ाई हमें इसमें ली है एक इंच की है। तो इस तरह से हमें इसमें सिलाई ये लगा देंगे। ये डाट दूसरी तरफ भी इसी तरह से कंप्लीट करनी है। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब हम दोनों पार्ट को जोड़ेंगे, फ्रंट और बैक पार्ट को, और सिलाई लगाएंगे साइड की सिलाई। तो इस तरह से हम साइड पैक करेंगे इसकी, दोनों को जोड़ते हुए नीचे बैक पार्ट रखा है, ऊपर फ्रंट पार्ट रखते हुए, और ऊपर से हम सिलाई लगा देंगे। सीधा हिस्सा हमें अंदर की साइड रखना है इसके, दोनों के ही, फ्रंट और बैक के। उल्टे हिस्से पे हमें सिलाई लगानी है। तो पूरी हमें ऊपर से नीचे तक इसका सिलाई लगानी है। इसी तरह से दूसरी साइड भी हमें साइड कंप्लीट कर लेनी है। ऊपर से हमें इसमें ये टॉप सिलाई लगानी है फिनिशिंग के लिए। कपड़े को पलटते हुए जहां हमने अभी साइड कंप्लीट करी थी सिलाई में, उसी तरह से ऊपर से पलटते हुए इसमें सिलाई लगानी है। सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी हमें कंप्लीट करनी है। और अब हमें दोनों को जोड़ते हुए फ्रंट और बैक पार्ट को और ये सिलाई लगा देनी है। कंप्लीट करनी है हमारी पूरी बैठक की सिलाई इस तरह से ऊपर से नीचे तक लेते हुए। तो इस तरह से कंप्लीट कर लेंगे और अब हम इसमें नीचे का बॉटम फोल्ड कर देंगे। जो हमने लिया था दो इंच का, तो आधा इंच अंदर फोल्डिंग देते हुए और एक इंच की हमें यहाँ रहेगी। दबाव में आधा इंच लेते हुए ऊपर से एक इंच का लेते हुए इसमें ये फोल्ड कर देंगे हम। तो इस तरह से दबाव में आधा इंच अंदर की साइड आधा इंच दबाते हुए बाकी एक इंच हमारा बाहर रहेगा। तो इस तरह से हमें ये फोल्डिंग करनी है। डेढ़ इंच की भी आप फोल्डिंग दे सकते हो इसके अंदर, जितनी भी आप देना चाहो। ओनली एक ही इंच की है तो पतली सिलाई भी आप लगा सकते हो, ओनली सिंगल आधा इंच वाली भी। तो ये हमारी इस तरह से कंप्लीट हो गई है। दूसरे पैर में भी हमें इसी तरह से कंप्लीट कर लेनी है फिनिशिंग से। तो इस तरह से हमारा ये बॉटम फिनिशिंग से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम करेंगे ऊपर इसकी बेल्ट की स्टिचिंग। उसके लिए हमें क्या करना है, हमारा फ्रंट और बैक का जो हमने दोनों जोड़े हैं पार्ट को, उनका राउंड मेज़र करना है। वो हमारा ट्वेंटी थ्री आया है इसके अंदर। तो इस तरह से हमें ये बेल्ट लगा लेना है। अं-, अंदर की साइड से लगाते हुए हमने बेल्ट को स्टिच किया है। अब हम ऊपर से इसको इस तरह से पलट लेंगे। इसके लिए साइड में हम निशान लगाएंगे, बैक में हमें इलास्टिक लगाना है। तो हमारी जो दोनों साइड की सिलाइयाँ आई हैं, फ्रंट और बैक पार्ट को जोड़ा है, दोनों साइड की सिलाइयाँ, वहाँ पे हम निशान लगा लेंगे चौक से, फ्रंट बैक पार्ट की दोनों साइड की सिलाई से। और वहाँ पर हम लगाएंगे यहाँ इलास्टिक अटैच करेंगे। तो इस तरह से हमें ये हाफ इंच लेते हुए इलास्टिक पर यहाँ सिलाई लगानी है। ये फिनिशिंग से हमारी कंप्लीट होएगी। इसके अंदर कहीं से भी हमारी सिलाई वाला कपड़ा नहीं दिखेगा इसमें। तो इस तरह से हमें दोनों तरफ निशान लगाते हुए पीछे की साइड में बैक में इलास्टिक को सिलाई से अटैच कर देंगे और फिर हम इसको बेल्ट को फोल्ड कर देंगे। फ्रंट पार्ट से हम ये फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे इसमें। तो इस तरह से ये सिलाई लगा देंगे। ये फ्रंट पार्ट हमारा सिलाई से कंप्लीट हुआ। उसके बाद जो ये बैक पार्ट आया है हमारा, इलास्टिक लगाया है हमने बैक में, तो इलास्टिक पर हमें सिलाई नहीं लगानी है। इलास्टिक को थोड़ा सा ऊपर रखते हुए उस पर सिलाई चलानी है नीचे कपड़े पर। इलास्टिक इसमें हमारा लास्ट में कम रहता हुआ रहता है, तो उसके लिए हमें इलास्टिक को खींचना होता है। तो फैब्रिक ज़्यादा है, इलास्टिक कम है, तो इलास्टिक को हमें इस तरह से खींचना होगा। इससे गैदर्स हमारे इलास्टिक में अपने आप बन जाते हैं।
तो इस तरह से खींचते हुए हमें लास्टिक को लेना है और फिनिशिंग से सिलाई करनी है कंप्लीट। अब हमें बैक लास्टिक पर टॉप पर सिलाई लगानी होगी। उसके लिए हमें लास्टिक को सब जगह से इक्वल करना है फैब्रिक के साथ। तो इस तरह से गैदर्स बनाते हुए इक्वल पार्ट करते हुए लास्टिक का हमें इस तरह से खींच के इसको स्ट्रेच करते हुए गैदर्स बना लेने हैं कपड़े के, जो हमारा फैब्रिक है बैक का। तो सब तरफ से हमारे बराबर हो जाएगा और इसके सेंटर से हम इसमें सिलाई लगा देंगे। तो ये हमारे पैंट की स्टिचिंग हो गई। फ्रंट पार्ट में टॉप पर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये बैक और फ्रंट कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी पैंट कंप्लीट हो गई। इसकी जो क्रॉच है वो भी इक्वल हैं बिल्कुल। तो ये फ्रेंड्स हमारी पैंट कंप्लीट हो चुकी है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए and like share and subscribe my channel. ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारी पैंट दिखने में ऐसी लगी है।